नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर असित खन्ना हूँ। I am a senior cardiologist Yashoda अस्पताल कौशाम्बी गाज़ियाबाद में। मैंने अपनी सुपर स्पेशलाइजेशन इन हार्ट 2007 में ख़त्म करी थी जीबी पंत अस्पताल दिल्ली से। तब से मैं प्रैक्टिस में हूँ 2007 से अब 2019। इन तेरह सालों में बहुत कुछ देखा है और बहुत कुछ समझा है। उनमें से कुछ बातें मैं आप आज आपको समझाने आया हूँ। हम एक एक करके कुछ बातें आप तक पहुंचाना चाहते हैं, जागरूकता पहुंचाना चाहते हैं, अवेयरनेस पहुंचाना चाहते हैं, जिसमें से प्रथम मेरे हिसाब से जो कि बहुत कंफ्यूजिंग भी है और बहुत गलत धारणाएं भी हैं, that is cholesterol, कि ये आखिरकार चर्बी क्या होती है और कोलेस्ट्रॉल क्या चीज़ होती है और उसमें किस किस तरह के कोलेस्ट्रॉल्स होते हैं और क्या सभी ख़राब हैं या कुछ अच्छे भी हैं। तो चलिए कोलेस्ट्रॉल के बारे में बात करते हैं। कोलेस्ट्रॉल एक नॉर्मल पदार्थ है हमारे शरीर में जो जीवन के लिए अनिवार्य है, बहुत ज़रूरी चीज़ है। ऐसा नहीं कि कोलेस्ट्रॉल ज़ीरो होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। कोलेस्ट्रॉल के अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग वैरायटीज़ होती हैं जो कि उसके वेट या डेंसिटी पे डिसाइड किया जाता है। Low density, high density, very low density, intermediate density and triglycerides. अब ये अलग-अलग क्यों किया गया और अलग-अलग कैसे किया गया, वेट पे है, लेकिन क्यों किया गया क्योंकि कुछ कोलेस्ट्रॉल इसमें अच्छे हैं, कुछ इसमें बुरे हैं। ज़्यादातर बुरे कोलेस्ट्रॉल माने जाते हैं। बट बुरे का मतलब ये नहीं कि अगर वो शरीर में है तो बुरे हैं, अगर वो शरीर में एक मात्रा से ऊपर हैं तब वो बुरे हैं। अच्छा कोलेस्ट्रॉल कौन सा है? HDL, जो हाई डेंसिटी। आप ऐसे याद रखें कि जो हाई, एच फॉर हाई, वो आपके शरीर में भी हाई होना चाहिए। हाई जितना हाई रखें उतना अच्छा है। जो LDL लो डेंसिटी वाला है उसको ऐसे याद रख ले कि एल मतलब low, low should be as low as possible in your शरीर। इन बाकी जितने भी कोलेस्ट्रॉल्स हैं I D L, V L D L और टी जी, वो भी जितने कम रखें उतना अच्छा है। तो एक याद रखने का तरीका, high should be high, low should be low. अब बुरे कैसे हैं? ये बुरे एक लेवल के बाद बुरा होना शुरू होते हैं। एक लेवल तक ये अनिवार्य है शरीर के लिए, normal body structure, function, body membranes, hormones, sperms, इन सब चीज़ों के लिए ज़रूरी है। लो डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल इन सब में से सबसे बुरा माना जाता है आजकल की मॉडर्न साइंस में। ट्राइग्लिसराइड्स नेक्स्ट ख़राब है, then IDL and then VLDL। ये कैसे ख़राब होते हैं और किस मात्रा के बाद ख़राब होते हैं? आईडीएल, वीएलडीएल और ट्राइग्लिसराइड्स से ज़्यादा ख़तरनाक LDL होता है जब ये एक मात्रा से ज़्यादा हो जाए। वो मात्रा क्या है? आजकल मात्राओं का एक अलग-अलग क्लासिफिकेशन कर दिया गया है कि अगर आप हार्ट पेशेंट नहीं हैं और रिस्क भी बहुत कम है तो आपका LDL 130 के आसपास रहे तो ठीक है। बट अगर आपको रिस्क है, हार्ट पेशेंट होने की रिस्क है आपकी फैमिली में, मान लीजिए किसी को हार्ट प्रॉब्लम है, माता जी को, पिताजी को, तो आपको उसको 100 तक लाना है।
या 100 से ज़्यादा नहीं जाने देना। और अगर आप हार्ट पेशेंट खुद हैं तो आपको उसको 70 या कोशिश करें 50 तक ला के रखना है। तो आप LDL जो जैसे मैंने कहा था कि लो लो को लो रखें, keep it as low as you can go, English में जैसे बोलते हैं ना, तो 50, 50 से 70, 70 से 100, 100 से 130। अगर 130 के ऊपर है तो आपको अगर हार्ट की दिक्कत नहीं भी है तो आपको ये ख़राब होगा। ऐसे ही Triglyceride, Triglyceride उतने ख़राब नहीं है, दे आर, जब Triglyceride LDL के साथ बढ़ा हुआ होता है तो ज़्यादा खतरनाक रूप ले लेता है, विकराल रूप ले लेता है, अपने में इतना ख़राब नहीं है। इसकी मात्रा जो है 150 से 250, 250 से 500 और 500 से ज़्यादा। 500 से ज़्यादा किसी के शरीर में भी हो तो नुकसान करेगा। 250 से 150, 500 से 250 अगर है तो आपको इसके बारे में दवाई लेनी है। 150 से 250 आप इसको खान पान से, रहन सहन से, वजन घटाने से कर सकते हैं। जो दूसरे कोलेस्ट्रॉल्स मैंने बताए वो और कम हानिकारक हैं, लेकिन टोटल मिला के इनको एक बुरा ग्रुप बनाया गया जिसे कहते हैं नॉन HDL. एक HDL मैंने कहा था अच्छा कोलेस्ट्रॉल का ग्रुप है जिसमें सिर्फ एक कोलेस्ट्रॉल HDL, बाकी सारे कोलेस्ट्रॉल्स को एक ग्रुप बना दिया नॉन HDL cholesterol, जो कि बुरे कोलेस्ट्रॉल का एक जमघट या जमावड़ा है। नॉन HDL अपने में सबसे स्ट्रॉन्ग रिस्क फैक्टर है। आपको नॉन HDL को सबसे कम रखना है और HDL को हाई रखना है। मैंने शुरू में कहा था कि कुछ गलत धारणाएं बहुत हैं। गलत धारणा ये है कि सारे तेल ख़राब होते हैं, आपने कंट्रोल कैसे करना है। सारे तेल बंद करने से आप ये नहीं समझे कि आप प्रोटेक्ट हो गए, आपको फ़ायदा मिलेगा। कुछ ही तेल ख़राब होते हैं और कई तेल बहुत अच्छे और अनिवार्य और ज़रूरी होते हैं हमारी डेली डाइट में, और उनकी कमी ना होने दें शरीर में। अच्छे तेल क्या होते हैं, बुरे तेल क्या होते हैं? अच्छे तेल वो होते हैं जिसमें पॉली अनसैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं। जो सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं, स्पेशली ट्रांस फैट, वो बहुत ख़तरनाक होते हैं। ट्रांस फैट कहाँ मिलते हैं? ट्रांस फैट आजकल काफ़ी व्हाट्सएप और फेसबुक पे आता है, कॉमन नॉलेज है कि फ्रेंच फ्राइज़ या बर्गर्स, पिज़्ज़ास या रिपीटेडली हीटेड ऑयल्स, जो अच्छे ऑयल्स भी हैं, अगर आप उनको बार बार तलेंगे, उसमें आप बार बार सब्जी, पूड़ी, आलू, सब्जियां बना के उसको बार बार रीयूज़ करेंगे, जैसे हमारी गृहिणियों की आदत है कि तेल को यूज़ करके रख दिया, ढक के फिर इस्तेमाल किया, तो वो भी ट्रांस फैट या सैचुरेटेड फैट में परिवर्तित हो जाता है, तो वो अच्छे तेल से बुरा तेल बन जाता है। तो सैचुरेटेड फैट्स या ट्रांस फैट्स कौन से हैं? डालडा वनस्पति जो जम जाता है ठंड में, जो जमता है, जो डालडा वनस्पति जो होता है वो हानिकारक है। जो अच्छे तेल हैं वो है मस्टर्ड, सरसों, जिसे कड़ुआ तेल बोलते हैं, या सस्त जो कच्ची घानी, that is suppose to be the best for heart, but इसकी लिमिट्स हैं कि ये best for heart does not mean it is best for the whole body. ये नहीं कि कोई एक तेल हो ऐसा जो सारे शरीर के लिए सबसे अच्छा है, ऐसा कोई एक तेल है ही नहीं दुनिया में। कोलेस्ट्रॉल अच्छे हैं, बुरे हैं। जो अच्छे तेल है उसमें से कोई अल्कोहल ऑयल किसी चीज़ के लिए अच्छा है, कोई ऑयल किसी चीज़ के लिए अच्छा है। तो कोई एक ऑयल कोई भी doctor आपको नहीं बताएगा कि सब चीज़ों के लिए अच्छा है।
Mustard oil is the best for heart. वैसे ही कुछ ऑयल्स नर्व्स के लिए अच्छे हैं, कुछ ऑयल्स हाजमे के लिए अच्छे हैं, ऐसे अलग अलग ऑयल्स हैं। तो इसका एक छोटा सा जो मैं अपने प्रैक्टिस में ओपीडी में लोगों को बताता हूँ टिप, वो ये है कि जब आप ऑयल्स के बारे में पूछते हैं तो जो नॉन ट्रांस या नॉन सैचुरेटेड फैटी एसिड्स और ऑयल्स हैं उनके अलावा जो ग्रुप है वो सारे oils like olive oil, rice bran oil, mustard oil, देसी घी, ये सारे ऑयल्स का आप एक कनस्तर में मिला के किचन में रख लीजिए, 200 200 200 200 एम एल, एक लीटर बना के रख लीजिए और उसको इस्तेमाल करिए। और उसको इस्तेमाल करके एक या ज़्यादा से ज़्यादा दो बार इस्तेमाल करके उसको फेंक दें। उसको अगर किफ़ायत करनी है बचाने तो स्किन पे लगा लें, और भी बच्चों को बच्चों को भी मालिश करने के लिए लगा लें, बट उसको खाएं ना, उसको फेंक दें, दो यूज़ के बाद फेंक दें। या फिर अगर आपको मान लीजिए कोई टेस्ट समझ में नहीं आता, मिक्स करना नहीं समझ में आता, तो आप रोटेट करते रहें, ऑयल को आप बदलते रहें। दो महीने आपने देसी घी इस्तेमाल किया, दो महीने मस्टर्ड ऑयल इस्तेमाल करिए, दो महीने आप ऑलिव ऑयल यूज़ करिए। ऑलिव ऑयल बहुत महंगा होता है, उसमें भी एक्स्ट्रा वर्जिन ज़्यादा अच्छा है, ऑलिव पोमेस उतना अच्छा नहीं है। सो ये कुछ टिप्स हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम क्या ऑयल होता है, क्या कोलेस्ट्रॉल होता है, कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है, और डेली हमारी लाइफ में हम कैसे इस ऑयल्स को इस्तेमाल करें, ये मैंने आपको आज जानकारी दी। Thank you.